अस्सलाम वालेकुम हेलो दोस्तों, आप लोग के लिए लेकर आया हूँ एक और अच्छी कंपनी की वैकेंसी, जो कि थॉमस कंपनी के नाम से जाना जाता है। थॉमस कंपनी ये ABU DHABI का रिक्वायरमेंट है, ABU DHABI की वैकेंसी है, ABU DHABI में थॉमस कंपनी है, अर्जेंट रिक्वायरमेंट है थॉमस कंपनी में। वही बंदे इसमें जा सकते हैं जो गल्फ रिटर्नर हैं, ओनली गल्फ रिटर्नर कैंडिडेट ही रिक्वायरमेंट चाहिए। इसकी क्लाइंट इंटरव्यू दिल्ली में है ग्यारह मार्च दो हज़ार तेईस को। देख सकते हैं आप स्क्रीन पर एक से ग्यारह कंटिन्यूटी में आदमी चाहिए। स्क्रीन पर डालने का मतलब ये होता है कि आप खुद भी देख सकें क्या मेंशन है, क्या मेंशन नहीं है, कितना, कितनी कैटेगरी में वांट है, कितनी कैटेगरी, कितना सैलरी लगाया गया है, क्या कंटिन्यूटी है, कितने घंटे की ड्यूटी है। तो चलिए मैं आपको बता दूं। तो और सबसे ज़रूरी बात, जो भी हमारे चैनल पर नए आए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि इस तरह का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। एक से ग्यारह कैटेगरी में है, पाइप फिटर है, मेसन ब्लॉक एंड प्लास्टर है, सेटरिंग कारपेंटर है, जिसमें पचास पचास कंटिन्यूटी कंटिन्यूटी में HEAVY ड्राइवर है, यूएई लाइसेंस होना चाहिए, HEAVY ड्राइवर जो बीस कंटिन्यू चाहिए, दो हज़ार सैलरी प्लस ओवर टाइम है। Light ड्राइवर भी है, यूएई लाइसेंस के लिए अठारह सौ प्लस ओवर टाइम है, साइट इंजीनियर है, लैंड सर्वेयर है, एच ए सी ऑफिसर है, civil foreman है, civil foreman देख सकते हैं सत्तर कंटिन्यूटी चाहिए, तीन हज़ार से पैंतीस सौ रुपया लगाया गया है। असिस्टेंट civil foreman पचास कंटिन्यू में दो हज़ार से तीन हज़ार सैलरी लगाया गया है। अच्छा रिक्वायरमेंट है, बहुत कम कंपनी दुबई में जो है इतनी foreman को, civil foreman को, असिस्टेंट foreman को देते हैं। देख सकते हैं आप स्क्रीन पे तीन हज़ार से पैंतीस सौ रुपया है। लेकिन एक बार और मैं रिमाइंड करा दूं, जो बंदे इसमें जाना चाहते हैं ओनली गल्फ रिटर्नर ही चाहिए और HEAVY लाइट ड्राइवर जो है उनको लाइसेंस दुबई का ही होना चाहिए। आठ घंटे की ड्यूटी रहेगी, ड्यूटी के बाद ड्यूटी आठ घंटे की ड्यूटी के बाद आपको ओवर टाइम मिलेगा, accommodation transport provide by company, insurance provide by company, यानी कि कंपनी की तरफ से आपको सब सुविधा मिलेगा। आप देख भी सकते हैं स्क्रीन पे। और सबसे ज़रूरी बात, जो भी हमारे चैनल पर नए आए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि इस तरह का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और जो भी बंदा इसमें जाना चाहते हैं हमारे कमेंट में कमेंट करें, मैं उसको ऑफिस का एड्रेस चाहिए, ऑफिस का नंबर चाहिए, कहाँ इंटरव्यू है, वो जो भी आपको चाहिए मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। हाँ, और सबसे ज़रूरी बात, जो भी इस कंपनी में आप इंटरव्यू फेस करना चाहते हैं तो ऑफिस में दो दिन पहले जाके विज़िट कर लें। आप अपना डॉक्यूमेंट, सीवी, जो भी आपके पास एक्सपीरियंस है, जहाँ का भी है, जहाँ भी गल्फ रिटर्न से आपका सर्टिफिकेट है, साथ, साथ में सीवी के साथ में सबमिट किया करें, क्योंकि इसमें ओनली गल्फ रिटर्नर ही चाहिए। तो थॉमस कंपनी के बारे में आप खुद भी पता लगा सकते हैं, जो भी आपके दोस्त रिश्तेदार जो भी होंगे आपके जानने वाले, उनसे पूछ सकते हैं थॉमस कंपनी के बारे में। थॉमस अच्छी कंपनी है, ABU DHABI भी अच्छी नामी कंपनी है। इसमें मेंटेनेंस डिपार्टमेंट, कंस्ट्रक्शन साइट, हर प्रोजेक्ट लिया जाता है, इसमें हर कैटेगरी का काम होता है। देख भी सकते हैं हर कैटेगरी का काम के रिक्वायरमेंट भी है।
ज़्यादातर सिविल का ही रिक्वायरमेंट दिया गया है, ड्राइवर के रिलेटिव है, तो थमस कंपनी अच्छी कंपनी है। चलिए मैं और एक बार मैं रिमाइंड करा दूँ, जो भी बंदे हमारे चैनल पर नए आए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि इस तरह का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। सोलह ग्यारह मार्च 2023 को इंटरव्यू है, तो जल्दी करें, टाइम आप तो नहीं है क्योंकि हमारे पास भी लेट से ही आया है वांट, इसलिए मैं अपलोड कर रहा हूँ। और एक बार मैं रिमाइंड करा दूं कि जो भी बंदे को जाना है हमारे कमेंट में कमेंट करें, ऑफिस का नंबर, ऑफिस का एड्रेस जो भी चाहिए आपको प्रोवाइड किया जाएगा। और जो भी आपको पता लगाना है ऑफिस वाले से ही आप पूछ सकते हैं, क्या चार्ज रहेगा, कितनी भरने पड़ेगा, क्या मेडिकल का चार्ज रहेगा, सब जो भी आपके पास डाउट है क्लियर कर ले। चलो चलिए, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अपना ध्यान रखिए।